आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास कोई सा भी मोबाइल है और उसमें आपको आ रही है दिक्कत, आपका जो ब्लूटूथ है वो ऑटोमेटिक Disconnect हो जा रहा है, यानी आप किसी डिवाइस से कनेक्ट कर रहे हैं और वो Disconnect हो जा रहा है, तो इसको कैसे ठीक करेंगे आइए जानते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना ब्लूटूथ बंद करना है। तो हम अपना ब्लूटूथ बंद करते हैं, ये पहले से ही बंद है। इसके बाद आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर देना है, यानी बंद करके चालू कर देना है। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आप इसे ट्राई करें। अगर इससे आपका काम नहीं बनता है तो यहाँ पे दूसरा स्टेप है, आपको यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन करना है अपने मोबाइल का। तो हम ब्लूटूथ ऑन करते हैं। इसके बाद आपका जो ब्लूटूथ है उसका आपको नाम चेंज करना है। जैसे कि हमारे ब्लूटूथ डिवाइस का नाम है अभी Knowledge In Hindi, यानी हमारे चैनल का नाम, तो यहाँ पे आपको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम डालते हैं one two three four, right पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको एक बार बंद करके फिर से चालू कर देना है और फिर से कनेक्ट करके देखना है किसी भी डिवाइस से। अगर ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाता है तो यहाँ पे आपको तीसरा स्टेप फॉलो करना है, वरना इस स्टेप से आपका काम बन जाएगा। तो तब भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है प्ले स्टोर में। तो प्ले स्टोर में जाइए, यहाँ पे आपको सर्च करना है ब्लूटूथ। तो ब्लूटूथ सर्च करें और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ब्लूटूथ पेयर। आपको इस पर टच करना है और यहाँ पे इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे आपका जो ब्लूटूथ है सही तरीके से काम करने लग जाएगा। आप इसको ट्राई कर सकते हैं, वरना कोई और भी एप्लीकेशन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो।